हेलो एवरीवन, आप सभी को RkVillagefriend पर स्वागत है। इस वीडियो में धान के हल्दी रोग या कड़ुआ रोग के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यह किन कारणों से होता है तथा किन धान की प्रजातियों में इसका आक्रमण ज़्यादा होता है तथा वह कैसे फैलता है, इसको कैसे रोका जा सकता है, पूरी जानकारी इस वीडियो में सम्मिलित की गई है। इसलिए वीडियो को अंत तक देखें तथा चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर कर दीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो की सूचना आपको सबसे पहले मिल सके तथा साथ में एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करना अंत में भूल जाते हैं। इस वर्ष धान की हमारी फसल पानी की कम वर्षा होने के कारण काफ़ी हद तक वैसी नहीं है जैसी होती थी, कहीं न कहीं कमी नज़र ज़रूर आती है। इस समय धान में बालियां निकलने का समय आ गया है अथवा बालियों बालियां कंपाउंड अवस्था में हैं। हमारे धान में जिस समय बालियां निकलने लगती हैं उसी समय ये हल्दी रोग की शुरुआत होती है। ये हल्दी चूर्ण जैसा होता है, हवा के द्वारा एक पौधे से दूसरे पौधे में फैलता है और देखते ही देखते पूरे खेत में और फिर बगल के खेत में पहुंच जाता है। ये हमारी धान की फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचाता है। ये रोग कुछ विशेष प्रजाति के धानों में ज़्यादा देखा जाता है, जिससे जिसमें हाइब्रिड धान सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है। तो हल्दी रोग फैलने का कारण क्या होता है, ये भी जानना आवश्यक हो जाता है। यह रोग यूरिया का अत्यधिक प्रयोग करने से भी फैलता है तथा खेत में पानी का भराव ज़्यादा होने के कारण भी फैलता है तथा मौसम में जब आर्द्रता ज़्यादा हो जाती है तब भी ये पनपने लगता है। बालियों में फूल बनते समय ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए इसका आरंभिक उपचार सबसे अच्छा रिजल्ट दे सकता है। बालियां निकलने से पहले यदि कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का सुरक्षात्मक छिड़काव कर दिया जाए तो काफ़ी हद तक लाभ मिल जाता है। सुरक्षात्मक उपचार यदि हम कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक इससे हम छुटकारा पा सकते हैं। साथ में जब खेत में एक दो पौधों पर दिखाई पड़े तो उसको पॉलीथीन बैग में निकाल करके उसको बाहर ले जा कर के नष्ट कर देना चाहिए, जिससे अन्य पौधों में ये न फैलने पाए। तथा जब खेत में ज़्यादा दिखाई दे तो पिपोकोनाजोल का छिड़काव किया जा सकता है। हल्दी रोग की रोकथाम के लिए बहुत से बाज़ार में सप्लीमेंट उपलब्ध हैं, बड़े-बड़े दावे किए जाते हैं, लेकिन बहुत अच्छा परिणाम नहीं मिलता है। इसलिए सुरक्षात्मक उपचार ही सबसे अच्छा उपचार साबित हो सकता है। यदि हल्दिया रोग जिस खेत में पिछले साल लगा हो उस खेत में धान की रोपाई की गई हो तो उसमें तो सुरक्षात्मक उपचार करना बहुत ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि इसके जो विषाणु होते हैं ये ज़मीन में रहते हैं, उसके बाद ये धीरे-धीरे हमारे जब बालियाँ निकलने लगती हैं, पुष्पावस्था होती, उस समय ये हमारे पौधे में फैल जाते हैं, तो उसमें सुरक्षात्मक उपचार तो करना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। साथ में यदि हाइब्रिड धान लगाए हैं, कुछ ऐसी प्रजातियां हैं जिनका नाम नहीं लेना चाहिए, उसमें अक्सर लग ही जाता है, वो समझ लिए इसी के लिए बनी है, लेकिन उनका नाम लेना शायद अच्छा नहीं होगा। तो आशा करते हैं इस तरीके से अपनी फसल को सुरक्षित कर सकते हैं तथा अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो यदि पसंद आई हो तो अपने दोस्त मित्रों के साथ शेयर करिए तथा चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरीके की जानकारी भरी वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।